आज की वीडियो में हम फाइनेंशियल प्लानिंग रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक health insurance के बारे में बात करेंगे। बिकॉज़ क्या है कि आपके फाइनेंसेस बहुत अच्छे हो सकते हैं, बट फाइनेंशियल प्लानिंग में सबसे बड़ा कंपोनेंट आता है इमरजेंसी फंड प्लानिंग का। इमरजेंसी में बहुत तरह की इमरजेंसीज हो सकती हैं, बट अगर हेल्थ की कोई इमरजेंसी हो तो उसको आप health insurance के थ्रू कवर कर सकते हैं। प्लस health insurance लेने का एक बेनिफिट तो ये हो गया कि आपको हॉस्पिटलाइजेशन वगैरह में हेल्प मिलता है। दूसरा बेनिफिट ये होता है कि अभी जो टैक्स सीजन चल रहा है, टैक्स टैक्स प्लानिंग का सीजन चल रहा है, तो टैक्सेशन वगैरह में बेनिफिट भी मिल जाता है। तो अभी मैं आपको ना कुछ कुछ पॉइंटर्स बताऊंगा जो कि आपको हेल्थ प्लान लेने के पहले या health insurance लेने के पहले आपको चेक ज़रूर करना पड़ेगा। पहला चीज़ कि आपको कैशलेस का फैसिलिटी मिलता है कि नहीं मिलता है, यानी कि आप किसी हॉस्पिटल में गए तो आपके पास पैसे नहीं रखे हुए हैं, ठीक है, तो भी क्या वो हॉस्पिटल एडमिट लेता है कि नहीं लेता है आपके पॉलिसी के अगेंस्ट। तो येस, कैशलेस काफ़ी सारे ऐसी पॉलिसीज आते हैं जो कैशलेस फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, एंड आप अपना पॉलिसी वगैरह डिटेल देंगे हॉस्पिटल को तो वो वहाँ से बेनिफिट आपको दे देंगे। वो कुछ नॉमिनल डिपॉजिट वो लेते हैं जनरली हॉस्पिटल्स वाले, बट मोस्टली वो लोग आपके क्लेम प्रोसेसिंग के थ्रू ही जाते हैं। उसके बाद आता है एक नो क्लेम बोनस बोल के नया कंसेप्ट आया है, यानी कि जैसे मान लीजिए आपने health insurance ले लिया इस साल, अब इस साल मान लीजिए आपने पाँच लाख की पॉलिसी ले ली, पूरे साल आपने कोई क्लेम ही नहीं किया। क्यों? क्योंकि आपका कोई हेल्थ इमरजेंसी आया नहीं, क्योंकि इमरजेंसी तो बता के नहीं आएगी। फिर अगले साल भी आप पॉलिसी रिन्यू करोगे, जब आप पॉलिसी रिन्यू करोगे तो ये जो नो क्लेम बोनस वाले जो प्लान्स होते हैं ना, ये लोग क्या करते हैं, एक एडिशनल बोनस ऐड कर देते हैं आपके पॉलिसी कि ठीक है चलो आपने प्रीवियस ईयर नहीं लिया, चलो इस साल का जो पाँच लाख का लिमिट है वो तो है ही, प्लस एक नो क्लेम बोनस भी हम आपके उसमें ऐड कर देते हैं, तो वो एक एडवांटेज रहता है। उसके बाद रूम रेंट का लिमिट चेक करना जरूरी है। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम पॉलिसीज़ में क्या रहता है, वन परसेंट का लिमिट रहता है। तो मान लीजिए आपने आ, ये पॉलिसी ले ली पाँच लाख रुपए की, तो आपका रूम रेंट का लिमिट आ गया फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर पर नाइट। अब इस रूम रेंट से कैलकुलेशन क्या क्या होते हैं? रूम रेंट से कैलकुलेशन ये होता है कि मान लो आप एक आईसीयू रूम में भर्ती होना पड़ गया आपको किसी कारण से, या कोई एक सिंगल रूम में भर्ती होना पड़ गया आपको, तो जनरली जितने भी बड़े हॉस्पिटल्स हैं या सुपर स्पेशलिटी हैं, सबके रूम रेंट छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार ही होते हैं। तो मान लो सात हज़ार रुपये रूम रेंट है और पाँच हज़ार तक का ही पर वन परसेंट पर डे आपको अलाउड है। तो ये जो फोर्टी परसेंट का गैप है आपके उसमें, तो ओवरऑल बिल में इसका सब्ट्रैक्शन हो जाता है। तो इसलिए क्या करना चाहिए आपको, पॉलिसी चेक करते समय ये देख लेना चाहिए आपको कि भाई आपका कोई भी नो लिमिट वाला ही है कि नहीं है। तो रूम रेंट का लिमिट वगैरह आपको चेक कर लेना चाहिए, वो हो गया। उसके बाद कुछ कुछ पॉलिसीज आजकल ऐसी आ गई हैं जिसमें डे केयर भी अलाउ करते हैं। पहले मैक्सिमम पॉलिसीज यही होती थी जिसमें आपको हॉस्पिटलाइजेशन मैंडेटरी था, बट अभी क्या है डे केयर ट्रीटमेंट, क्योंकि कुछ कुछ ट्रीटमेंट ऐसे होते हैं जिसमें डॉक्टर बोलता है भाई हॉस्पिटलाइजेशन का क्या ज़रूरत है, आप आओ रुको चले जाओ, राइट। तो आपने मान लीजिए छः सात घंटा का प्रोसीजर कराया तो उसमें वो आपके बेनिफिट है या नहीं है। प्लस कितने पॉलिसीज आजकल ऐसे आ गए हैं जो आपको हेल्थ चेकअप का बेनिफिट भी देते हैं। तो ये सारा बेनिफिट आपको देखना चाहिए। अब काफ़ी लोग बोलेंगे सर मेरा तो कॉर्पोरेट हेल्थ पॉलिसी है, मेरा कंपनी ने दे के रखा है। देखिए कॉर्पोरेट हेल्थ पॉलिसी अच्छी चीज़ होती है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, कॉर्पोरेट हेल्थ पॉलिसी अच्छी चीज़ नहीं, बट कॉर्पोरेट हेल्थ पॉलिसी में आप भी हैं, आपकी वाइफ भी है, आपके बच्चे भी हैं, सब लोग हैं उसी में इंक्लूडेड। क्या पता एक संग दो तीन जन का इमरजेंसी आ गया तब एडिशनल एक लेके रखने से ना, एक तो टैक्स बेनिफिट आपको मिल रहा है सो मिल ही रहा है, दूसरा बेनिफिट आपको ये है कि सेंस ऑफ सिक्योरिटी भी रहेगा ना कि कल अगर जॉब चेंज करना है तो उस समय आपकी खुद की पॉलिसी ली हुई है, एटलीस्ट वो एक साल तक आपके दिमाग में तो सेफ सेफ्टी रहेगा ना। मान लीजिए जॉब में कुछ दो चार दिन का गैप हो गया, उस समय कुछ इमरजेंसी हो गया, तो ये चीज़ होती है। प्लस दूसरा चीज़ ये कॉर्पोरेट पॉलिसीज़ का ना एक लिमिट होता है, मान लीजिए पाँच लाख की पॉलिसी है, वो खत्म हो गया तब क्या करेंगे? और कॉर्पोरेट पॉलिसीज़ का टॉपअप आप इतना ईजिली नहीं करा सकते, इसमें आप करा सकते हैं। ये ये कुछ कुछ एडवांटेज होते हैं। प्लस उसमें आप एक जॉब से बंधे हुए हो इसलिए मिल रहा है, इसमें आपकी डिपेंडेंसी ख़त्म हो जाती है, तो वो एक एडवांटेज है इसका। तो ये कुछ कुछ बेनिफिट्स हैं जो मैंने आपको बताए। अब बात आती है कि लें कहाँ से। तो देखिए मैं जनरली इसके लिए रिकमेंड करता हूँ कि आप पॉलिसी बाज़ार से देख सकते हैं। पॉलिसी बाज़ार से लेने का बेनिफिट क्या क्या है? तो पॉलिसी बाज़ार से लेने का बेनिफिट ये है, ये है कि आपका up to twenty five percent discount इनके यहाँ मिल जाता है, क्योंकि ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, एजेंट वगैरह कमीशन थोड़ा कम रहता है इस पर कंपेरेटिवली। फिर उसके बाद क्या है कि इनके यहाँ ना एक एक करोड़ के health insurance अगर आप सही एज में लेते हैं, एक एक करोड़ के health insurance भी आपको चार सौ रुपये पर मंथ से भी मिल जाते हैं। तो कुछ कुछ पॉलिसीज़ में ज़्यादा रहेगा, जितना आप राइडर्स वगैरह ऐड करते हैं, जितना चीज़ें आप ऐड करते हैं वो प्रीमियम थोड़ा बढ़ जाता है, बट स्टार्टिंग का बता रहा हूँ कि इतना कम से स्टार्ट हो जाता है। तो वो एक चीज़ हो गई। इमीडिएट परचेज आप कर सकते हैं एंड उसके इमीडिएट परचेज के समय आपको कोई मेडिकल रिक्वायर्ड भी नहीं रहेगा। टैक्स बेनिफिट एट्टी डी में इसका सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक का लिमिट रहता है, वो मिलता है। पेरेंट्स के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, सेल्फ के लिए आपका फिफ्टी थाउजेंड है, वो एक बेनिफिट मिल जाता है। प्लस इनका क्लेम सपोर्ट बहुत अच्छा है, वो एक फ़ायदा आपको रहता है। एंड एक पॉलिसी बाजार से आपको डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर भी मिलेगा, वो एक चीज़ रहता है। अब उसके बाद क्या है कि आ, बात ये होती है कि कितने लोगों ने ली है पॉलिसी बाजार से, क्योंकि आप सुनने तो बहुत होंगे ना, लेकिन कितने लोग एक्चुअली 2.6 करोड़ पॉलिसीज गई हैं पॉलिसी बाजार से सेलिंग में। 51 इंश्योरर्स हैं जो इनके ऊपर अपना प्रोडक्ट लिस्ट करके रखे हैं, आप उसमें से चूज़ कर सकते हैं। पॉलिसी आप खुद के लिए ले सकते हैं, फैमिली फ्लोटर ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या है, एग्जिस्टिंग पॉलिसी का रिन्यूअल भी आप पोर्ट करा सकते हैं इनके यहाँ पे।
डायबिटीज़ पेशेंट और प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ का कवर भी अवेलेबल है। और उसके बाद हेल्थ पॉलिसी आप ले सकते हैं अपने पेरेंट्स एंड सीनियर सिटीजन्स के लिए। और जैसे जैसे आप एज आपका बढ़ते जाएगा तो आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ डिजीज़ बढ़ते जाता है, तो ज़रूरत पड़ता ही है। तो ये कुछ कुछ फ़ायदे हैं। अब इसको नेविगेट कैसे करना है, तो अभी ये जो वीडियो अभी चल रही है ना, इसमें आप देखिए, तो इसमें अगर आप नोटिस करेंगे तो देखिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आप किसके लिए लेना चाहते हैं वो क्लिक करना है आपको। उसके बाद अपने लिए लेना है, किसको किसको इंक्लूड करना है वो सब आप क्लिक कर सकते हैं, कितने सन डॉटर ये सब है वो कर लीजिए, एज डाल दीजिए, वाइफ का एज डाल दीजिए, बच्चों का एज डाल दीजिए। एंड उसके बाद फिर क्या है, आप अपना सिटी चूज़ कर लीजिए, जैसे मैं कोलकाता चूज़ करता हूँ, फिर अपना डिटेल डिटेल दे दीजिए इसमें। एंड वो डिटेल देने के बाद आपका कोई ऑलरेडी कोई डिजीज़ है एंड ऑल दैट वो सब बता दीजिए। उसके बाद आपको ये आ, उसके बाद आपको फिर ये मिल जाता है। अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको इतने सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, कितना कवर अमाउंट आपको चाहिए, कितना आपको पर मंथ क्या प्रीमियम आएगा, सब चीज़ आ जाता है। तो आप समझिए कि पर पर्सन आपका रेट कितना कम हो जाता है। ये एक इसका एडवांटेज है, वो आप इसको चेक करके देख सकते हैं। तो तो देखिए बेनिफिट्स वगैरह मैंने सारे समझाए। अब इन बेनिफिट्स को आप एनालाइज करिए, लिंक जो डिस्क्रिप्शन में रहेगा उसको आप ओपन करिए, डिटेल्स फिल करिए, चेक करिए सारी चीज़ें। एंड डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से आप जैसे ही सब चीज़ें चेक करेंगे, आप वहाँ पे डिटेल्स अपना फिल करके बहुत सारे insurance का ऑप्शंस आपको मिलेगा, उसमें से जो आपको बेस्ट लगता है वो चूज़ करिए एंड ज़रूर एक health insurance लेके रखिए, बिकॉज लॉन्ग रन में ये आज नहीं आपको फ़ायदा देगा, लेकिन लॉन्ग रन में over a period of time आपको फ़ायदा देगा। एंड जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाएगी प्रीमियम बढ़ते जाता है। अगर आप फ्रेश लेने का सोचते हैं तो, तो ऑलरेडी अगर लिया हुआ रहेगा तो वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, और उसी का फ़ायदा उठाना है तो आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से ज़रूर एक health insurance परचेज़ करिए।